क्लाइव के बारे में। देखो, अगर पूछूँ आपसे बंगाल के पहले गवर्नर कौन थे, तो बंगाल के पहले गवर्नर जो थे वो थे आपके क्लाइव, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। प्लासी का वॉर जीतने के बाद दोस्तों आपके बंगाल के पहले गवर्नर किसको बनाया गया था? क्लाइव को बनाया गया, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। वहीं दोस्तों बंगाल के पहले, बंगाल के पहले गवर्नर जनरल कौन थे आपके? तो बंगाल के पहले गवर्नर जनरल जो है आपके ये कौन थे? ये थे आपके वॉरेन हेस्टिंग्स, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो बंगाल के पहले गवर्नर कौन थे? वो क्लाइव थे, ठीक है। बंगाल के पहले गवर्नर जनरल पूछूँ आपसे, वो दोस्तों वॉरेन हेस्टिंग्स थे, ये आपको नोट करना है सो आपके। और 1773 का दोस्तों रेगुलेटिंग एक्ट जो है इसके द्वारा जो है इनको बंगाल रेगुलेटिंग आपके, सो रेगुलेटिंग जो एक्ट है आपके, सो इसके द्वारा आपके इन्हें बंगाल का पहला गवर्नर जनरल बनाया गया, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। वहीं दोस्तों वही पूछे आपसे भारत के पहले गवर्नर, भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे आपके? ये थे विलियम बेंटिक, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे आपके? वो विलियम बेंटिक थे और इन्हें 1833 के चार्टर एक्ट से बनाया गया था, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और वहीं दोस्तों आपके भारत के पहले वायसराय कौन थे? तो भारत के पहले वायसराय जो है वो कैनिंग थे, आपको नोट करना है, ठीक है। तो भारत के पहले वायसराय कौन थे? ये कैनिंग थे, आपको ध्यान रखना है। ये भी सवाल आपसे यहाँ पर पूछ सकता है, ठीक है। तो भारत के पहले वायसराय कौन थे? ये कैनिंग का नाम आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है। अच्छा दोस्तों, अगर सवाल आपसे यहाँ पर ये पूछे कि भाई साहब सो कैनिंग जो है आपसे, कैनिंग जो है ये भारत के पहले वायसराय कब दोस्तों बनते हैं आपके? ये दोस्तों आपके क्रांति होती है कौन सी आपके? सत्तावन की क्रांति होती है। इसके बाद दोस्तों आपके ईस्ट इंडिया कंपनी का जो रूल है आपके सो इसका the end यहां पर होता है। और फिर दोस्तों इसके बाद में यहां पर 1858 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आता है, ठीक है। कभी सवाल अगर आपसे ये पूछ लेना कि भाई पहला भारत शासन अधिनियम कौन सा है, तो ध्यान रखना वो 1858 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है, ये भी आपसे जाना है। और सो इसी एक्ट के द्वारा जो आपके गवर्नर जनरल की जो पोस्ट थी उसको हटाया गया और उसके स्थान पर वायसराय की पोस्ट जो है इसको डाल दिया गया, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो भारत बंगाल के पहले गवर्नर कौन थे? क्लाइव, ठीक है। बंगाल के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? ये वॉरेन हेस्टिंग, ठीक है। भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? ये विलियम बेंटिक, ठीक है। और भारत के पहले वायसराय कौन थे? ये कैनिंग, ऑप्शन नंबर बी आपको ध्यान रखना है। कौन कौन किस किस अधिनियम से बना है, ये सवाल भी एग्जाम वाला आपसे पूछ सकता है, ठीक है। अगला सवाल।